अभी इसको एक बहुत भी बढ़िया एक्सजाइस है जो हम कमर के दर्द या घुटने के दर्द के लिए उसकर सकते हैं यो दोनों येडि जो हैं वो जितना हो सके बैटेक्स के पास रहने दो और शिटना सकते हैं यह अगया जो और घुटना में अयोगा जाहिए यह यह lot बैदक कर सकते बस यह भी अभी आई तो ऐसे रख सकता हूं तो ऐसे रख लेता हूं और यह एडी के दर्द, घुटने के दर्द, कमर के दर्द, सैयाटिक पेन, डिस्क बल्च इन सभी में अच्छा कार्य करता है तो कैसे करना है देखिए बड़ा सिंपल है और इसमें मैं अभी पहले राइट लेग से शुरू करने वाला हूं तो यह राइट लेग को आगे ले जाना है तो कैसे ले जा रहा हूं देखिए इसको आगे धक्का नहीं देना है धीर ऐसे करना है फिर धीर ऐसे करना है फिर खो आपसर था दो फिर ती अभी में देख रहा हूं कि मेरा दोजो पैर बराबर नहीं है यह इसका मतलिक तो यह थोड़ा सा वीख थोड़ा सा और आगे कर लिया और अभी बराबर कर लिया इसमें क्या करना है कैसे अपने पहर को मैं मुऔ करता हूं ये देखिए तो पहले सबसे पहले ऐसे थोड़ा सा उठाया यहां देखिए ग्याप आ गईा इधर एधर आ गईा है आए और ये आने के बाद धीर है को खोलनाань तो दुबारा ऐसी करना है और ढीरेसे खोलना भी एक पैर का काम हो गया इधीन बार किया बस इसको भी रोक दीजिए अब ये वाहा पैर लेते हैं ये वाला पैर में भी आइसा ही करेंगे दिखेर पहले हम ऐसे करेंगे ये दिए एसे खोलना है पिर ऐसे करेंगे धीर एसे खोलना है अब मैं देख रहा हूं कि मेरे दोनों पैर बराबर नहीं है तो यह वाला पैर थोड़ा पीछे है तो और थोड़ा उसको समान कर दिया यह दिखाता है कि यह सेड थोड़ा वीक है यह सेड थोड़ा स्ट्रॉंग था इसलिए यह अच्छा से मूह किया यह अच्छा से मूह नहीं किया अभी दूबार इस सेड को फिर वैसे ही एक दो तीन फिर इसको छोड़ दो अभी यह से लेफ से एक दो तीन अभी यह करीब-क किया इसके बाद इखठा एक दो तीन तीर दिले करके ऐसे ही आगे बढ़ना चाहिए चार पाच ऐसे करते जाओ थोड़ा सा खिचाव आएगा इदर चलेगा अभी इसके बाद अभी दोनों पैर इकठा करना है आगे देखिए धीर इसे एक दो तीन चार अब देखिए मेरा पैर तोनों पैर पूरा ही लगे हुए है धीरे देरे करके एक उठना लग जाएगा यह देखो अभी यहां तक मैं कर पा रहा हूं अभी दूर से देखिए मेरा पूरा पैर देखिए यहां नीचे तोड़ा ग्याप है और वहां पैर जमीन प देखिए यहां नीचे ग्याप है यह धीरे से कम हो रहा है और यहां ऐसे छोड़ दिया यह हो गया आगे जाने का अभी वापसी में कैसे आएंगे तो वापसी में भी ऐसा ही शोली करना है तो पहले शोली दोनों पैर को इकठा कर लिजिए और इकठा करके थोड़ा ग्याप थोड़ा बढ़ रहा है और तीर से मैं इसको पीछे ले रहा हूँ और यह ग्याप बढ़ता जा रहा है और थोड़ा थोड़ा करके अभी देखिए कितना स्लोली यह जो ग्याप है यह ग्याप को भी आपने देखना है कि यह कितना स्लोली आज वापस आ रहा है तो तो ऐसे करते हुए यह पहला पुजिशन में आगए यह देखिए पहला पुजिशन और इन लोग पर इतना नजदिक नहीं रख सकते हैं और फिर इसी को और दो बार रिपीट करना तो बहुत ही आराम आएगा आपके लिए में डिस्क बल्ज हो या सियातिका पैन हो दी कि समी में यह बहुत लाब देता है थैंक यू वरी माच